हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताती हूँ। जब हमने इस सीरीज़ को चालू किया था तो हमने सोचा नहीं था कि मतलब हम इतनी जल्दी इतने सारे वीडियोस बना लेंगे और इतने सारे क्वेश्चंस को पढ़ लेंगे। और मैंने प्रयास किया है कि जो 2000 क्वेश्चन वाली सीरीज़ है इसमें कोई भी क्वेश्चन गलत ना रहे बिल्कुल भी। शुरू शुरू में एक दो गलतियाँ निकली थी, लेकिन बाद में मैंने बहुत ज़्यादा सुधार किया है इसमें। इसमें मैं काफ़ी मतलब वीडियो बनाने से पहले देखती हूँ कि कोई गलती ना रह जाए, लेकिन फिर भी रह जाती है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ दोस्तों। आपके कमेंट देखने के बाद उसको मैं ठीक कर देती हूँ और हर वीडियो में अगर कहीं पे भी गलती होती है तो मैं उसका कमेंट पिन कर देती हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आप उसको ज़रूर देखा करो प्लीज़, क्योंकि आप गलती को गलत ही पढ़ लोगे तो वो ठीक नहीं है। मेरे से गलती होगी लेकिन आप उसको सुधारोगे ना, आप भी तो कुछ काम करोगे तो। लेकिन ऐसा नहीं है यार कि गलती नहीं है और आप कुछ भी कहे जा रहे हो तो वो थोड़ा सा ठीक नहीं है। गलती है तो बिल्कुल सिर झुका के आपके सामने माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन गलती नहीं है तो नहीं दोस्तों। तो मतलब कि हमने स्टार्ट की थी सीरीज़ तो सोचा भी नहीं था कि हम इसको पढ़ते पढ़ते और इतनी दूर तक पहुंच जाएंगे। अभी देखिए हमारी पचास वीडियो होने वाली है सिर्फ इस पर, आ, दो हज़ार क्वेश्चन वाली सीरीज़, जो कि हम सुबह शाम और दोपहर तीनों टाइम आती है। जैसे हम खाना खाते हैं ना तीनों टाइम, उसी तरह से वीडियो हो जाती है। और मुझे देख के आज ना बहुत अच्छा लगा कि यार मैंने इतनी सारी वीडियो बना दी, मतलब इतनी जल्दी। अभी तो एक महीना होने वाला है सिर्फ चैनल को, और एक महीने में हम इतना आगे पहुंच गए पढ़ते पढ़ते। अच्छा लगा। ऐसे ही आपका साथ मिलता रहा तो हम पूरे हिंदी साहित्य में घूम के आएंगे एक बार, फिर दोबारा से उसका रिवीजन करेंगे, ठीक है दोस्तों। चलो तो स्टार्ट करते हैं इसको। जैसे उड़े जहाज को पंछी पुनः जहाज पे आवे, यह किसकी पंक्ति है? बहुत ही शानदार पंक्ति है, मुझे बहुत अच्छी लगी। सुबह सुबह पढ़ के मेरा दिल खुश हो गया इनको। तो आप बताइए किसकी है? जैसे उड़े जहाज का पंछी पुनः जहाज पे आवे, ये पंक्ति किसकी है? इतनी अच्छी पंक्तियां हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये है सूरदास जी की, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल ने किस रचनाकार को सच्चा स्वच्छंदतावाद का प्रवर्तक कहा है? दोस्तों आपको बताना है कि रामचंद्र शुक्ल जी ने कौन से रचनाकार को सच्चा स्वच्छंदतावाद का प्रवर्तक कहा है? निराला को, श्रीधर पाठक को, सुमित्रानंदन पंत को या फिर जयशंकर प्रसाद को? तो दोस्तों इन्होंने कहा है श्रीधर पाठक को, ठीक है। महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा प्रयुक्त अनस्थिरता एवं वेंकटेश्वर समाचार के संपादक लज्जाराम मेहता द्वारा प्रस्तुत शब्द को लेकर किसने विवाद चलाया? दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने जो प्रयुक्त किया था अनस्थिरता तथा वेंकटेश्वर समाचार के संपादक में लज्जाराम मेहता द्वारा प्रयुक्त किए गए शब्दों को लेकर किसने विवाद चलाया था, ठीक है। तो आपको बताना है कि किसने चलाया है, तो हम पढ़ लेते हैं इसके ऑप्शन। मैथिली शरण गुप्त ने, रामचंद्र शुक्ल ने, बालमुकुंद गुप्त ने या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है बालमुकुंद गुप्त, ठीक है।
मृदुला गर्ग किस लेखिका की बहन है? वाह, कितना अच्छा क्वेश्चन है। मृदुला गर्ग है, ये कौन सी लेखिका की बहन है? ठीक है, आपको ये बताना है। मंजुल भगत की है, मन्नू भंडारी की है, उषा प्रियंवदा की है, या फिर है कृष्णा सोबती जी की? तो बताइए दोस्तों किसकी है? तो ये है मंजुल भगत की, ठीक है। सन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में स्वतंत्र वातावरण में इनमें से किस साहित्यकार ने लोकायतन नाम से, नाम की एक व्यापक संस्कृति पीठ योजना बनाई? दोस्तों आपको बताना है कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, तब इनमें से कौन से साहित्यकार हैं जिन्होंने लोकायन नाम से एक व्यापक संस्कृति पीठ योजना बनाई? ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत ने, प्रेमचंद ने, गणेश शंकर विद्यार्थी ने, या फिर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत जी ने चलाई थी, ठीक है। मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ। दोस्तों इस पंक्ति, बस इसके आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं, आप इसी से समझ गए होंगे, क्योंकि आदिकाल में हज़ार क्वेश्चन पढ़ने का मतलब है कि आदिकाल से हमारा क्वेश्चन अब गलत नहीं होगा। हमने वहाँ पे हज़ार क्वेश्चनों को पढ़ लिया है तो आदिकाल से क्वेश्चन आएगा तो हम सोचेंगे, उस क्वेश्चन पे हम मनन करेंगे, क्योंकि हमने वहाँ पे क्वेश्चन हज़ार पढ़ लिए दोस्तों। पता है जब हम किसी चीज़ की ना, कोई भी चीज़ हो, जैसे कि मान लो आ, मान लो कि मुझे रोटी बनाना, सब्जी बनाना बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, तो कोई मेरे से पूछेगा कि यार पनीर की सब्जी में कैसे बनाते हो, उसमें क्या क्या डालते, तो मुझे उसको सुनते ही क्लिक हो जाएगा कि क्या क्या डलते हैं। तो उसी तरह आपको भी क्लिक हो जाना चाहिए कि इसमें क्या आएगा, क्योंकि इसको हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। मैं हिंदुस्तान की तूती सिर्फ यहाँ तक पढ़ के ही आपके मुंह से उत्तर निकल जाए तो मेरी ये मेहनत है ना, इसकी मैं सफलता समझूँ। तो दोस्तों आप बताइए क्या है इसका उत्तर। मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, अगर तुम वास्तव में मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो हिंदवी में पूछो। यह कथन किसका है? अमीर खुसरो जी का है, पुरुषोत्तम दास टंडन का है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद का है, या फिर है बालकृष्ण भट्ट का। तो दोस्तों आप सभी जानते हो कि ये है अमीर खुसरो का। देखिए दोस्तों इनकी पंक्तियां ऐसे थी कि मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, अगर तुम वास्तव में हिंदुस्तान के बारे में कुछ जानना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो तो मुझसे पूछो, ठीक है। लेकिन इस पंक्ति को कैसे भी घुमा फिरा के, कैसे भी वो अपनी भाषा में पूछ सकता है। वो यूँ भी पूछ सकता है कि मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ और तुमको हिंदुस्तान के बारे में क्या जानकारी प्राप्त करनी है मुझसे पूछो, लेकिन हिंदी भाषा में पूछो, हिंदवी में पूछो। देखिए यहाँ पे चेंज करके दिया है, तो आपको वो समझ पे आधारित क्वेश्चन होता है, वो आपको सोच के अच्छे से कर लेना है, ठीक है। इन रचनाकारों में से कौन से 1940 ईस्वी में सिनेरिया लेखक के रूप में बम्बई पहुंचे? बताइए। अमृत राय है, शिव प्रसाद सिंह है, श्रीलाल शुक्ल है, या फिर अमृतलाल नागर है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अमृतलाल नागर, ठीक है।
इनमें से कौन से कवि घुमक्कड़ प्रवृत्ति के लिए प्रसिद्ध है? आपको बताना है कि इन चारों में से कौन से कवि है जो घुमक्कड़ प्रवृत्ति के लिए प्रसिद्ध है। गिरजा कुमार माथुर है, हरिवंश राय बच्चन है, नागार्जुन है या फिर है केदारनाथ अग्रवाल। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है नागार्जुन। और नागार्जुन को अगर आपने पढ़ा होगा तो आप जानते होंगे कि इन्होंने बहुत ही शानदार मतलब लेखन कार्य किया है। इनको बाबा नागार्जुन के नाम से भी जाना जाता है। और एक इनने रचना लिखी है हरी पीली लाल गुलाबी चूड़ियाँ, उसे पढ़ के ना मुझे अपने बचपन की याद आ जाती है, क्योंकि एक बस का ड्राइवर होता है वो अपनी गाड़ी में उन चूड़ियों को आगे लगा के रखता है। और जब मैं छोटी सी थी ना तो मेरे मामा जी ना ट्रक चलाते थे और उसमें ना आगे एक गुड़िया लगी थी बहुत सुंदर सी, बहुत मतलब उसने ऐसे लोहे की फ्रॉक पहन रखी, बहुत प्यारी गुड़िया थी, वो ट्रक में लगी थी, उसको खोल नहीं सकते थे। और आगे चूड़ियाँ थी खूब सारी। तो मामा जब आते ना तो मैं बहुत प्यार से उनसे बात करती कि प्लीज़, मतलब कहती तो नहीं मुझसे, लेकिन जल्दी जल्दी उनको खाना ले आती, सब कुछ करती ताकि वो आगे से मुझे वो चूड़ियाँ और गुड़िया दे दे। तो एक दिन मामा को पता चला तो उन्होंने मुझे चूड़ियाँ भी दे दी और गुड़िया भी दे दी, लेकिन वो चूड़ियाँ तो मेरे हाथों में बहुत बड़ी बड़ी आई, इसलिए मैंने वापस कर दी, पर वो गुड़िया मैंने बहुत संभाल के रख दी। लेकिन एक दुखद घटना कि मेरी गुड़िया ना मेरी सहेलियों में से किसी एक ने चुरा ली और वो अभी तक नहीं मिली। गलत बात। हाँ, तो आपको क्या बताना है कि घुमक्कड़ प्रवृत्ति के जो हमारे लेखक है वो है बाबा नागार्जुन, और इनकी वो रचना थी जिससे मुझे ये अपनी कहानी याद आ गई, हरी पीली लाल गुलाबी चूड़ियाँ, बस का ड्राइवर लगा के रखता है अपनी बस में। हिंदी साहित्य में दद्दा के नाम से विख्यात कौन है? आपको बताना है कि हमारे हिंदी साहित्य में दद्दा के नाम से कौन विख्यात है। मैथिली शरण गुप्त है, आप सभी जानते हो। ब्रज भाषा का विकास अपभ्रंश के विकास के रूप से हुआ। आपको बताना है कि ब्रज भाषा का जो विकास हुआ वो अपभ्रंश के कौन से रूप से हुआ है, ठीक है। मागधी से हुआ है, अर्धमागधी से हुआ है, शौरसैनी से हुआ है या फिर पैशाची से हुआ है। तो दोस्तों आप जानते हो कि इसका जो विकास हुआ है वो शौरसैनी से हुआ है। स्वच्छंदतावाद में किस विशेषता की प्रमुखता है? आपको बताना है कि स्वच्छंदतावाद में कौन सी विशेषता है जिसकी प्रमुखता देखी गई है, ठीक है दोस्तों। व्यक्तिकता की, विसंगति बोध की, यथार्थोन्मुखता की, अजनबीपन की। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है व्यक्तिकता। शंकर प्रसाद का उपन्यास तितली किस पत्र में धारावाहिक रूप में छपा? देखिए दोस्तों जयशंकर प्रसाद का जो तितली उपन्यास है वो कौन से पत्र में धारावाहिक के रूप में छपा है, आपको ये बताना है, ठीक है दोस्तों। तो ऑप्शन देख लेते हैं, प्रताप है, विशाल भारत है, अभ्युदय है या फिर है जागरण। तो इसका सही उत्तर है यहाँ पे जागरण।
मॉरिशस में कौन सा विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ? आपको बताना है कि मॉरिशस में कौन सा विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, ठीक है। तृतीय, द्वितीय, चतुर्थ या पंचम? तो द्वितीय सम्मेलन हुआ था दोस्तों। भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास कौन सा है? आपको बताना है भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास है, उसका नाम क्या है? टेढ़े मेढ़े रास्ते है, भूले बिखरे चित्र है, या फिर चित्रलेखा है, या है तीन वर्ष। तो दोस्तों बताइए क्या है? तो दोस्तों इनका जो प्रथम उपन्यास है वो है चित्रलेखा। बालकृष्ण भट्ट की रचना वेणु संहार किस विधा में है? आपको बताना है कि कौन सी विधा में लिखी गई है, निबंध में, कहानी में, नाटक में या फिर लघु कथा में। तो ये है नाटक। अच्छी हिंदी बस एक व्यक्ति लिखता था, बाल मुकुंद गुप्त। यह किसका कथन है? बाल मुकुंद गुप्त के बारे में ये किसने कहा है कि अच्छी हिंदी सिर्फ यही लिखते थे? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने, रामचंद्र शुक्ल ने या फिर प्रेमचंद ने। तो दोस्तों ये कहा है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। मैथिली शरण गुप्त को उनकी किस कृति पर मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया गया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। तो दोस्तों आप सभी जानते हो कि साकेत पर इनको मिला है मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार मिला है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इनकी जो साकेत रचना है ना, इसमें है तो रामायण की कहानी, साकेत नगरी मतलब कि अयोध्या, वहाँ पे रामायण की कहानी इसमें दिखाई है, लेकिन यहाँ पे जो नायक और नायिका है ना, वो राम और सीता नहीं है, यहाँ पर है उर्मिला और लक्ष्मण, ठीक है, वो है नायक और नायिका। और बहुत शानदार है ये साकेत इनकी, मैंने पढ़ी है, आप पढ़ना आपको कभी समय मिले तो। प्रेमचंद के किस कहानी संग्रह की प्रतियां अंग्रेजी सरकार द्वारा जब्त कर ली गई थी? तो दोस्तों सोझे वतन की कर ली गई थी, हम इसको पढ़ चुके हैं काफ़ी बार पहले भी। दिल्ली में कौन सा विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ? आपको बताना है कि दिल्ली में कौन सा विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ। तो इसका जो सही उत्तर है वो है तृतीय, तीसरा हुआ। अब दोस्तों आपको तीनों पता चल गए, पहला कहाँ पे हुआ, दूसरा कहाँ पे हुआ, तीसरा कहाँ पे हुआ। आप कमेंट में मुझे लिख के बताना, मैडम पहला यहाँ हुआ, दूसरा यहाँ हुआ, तीसरा यहाँ हुआ, क्योंकि तीनों क्वेश्चन हम देख चुके हैं अभी तक इसमें। श्री मावलंकर ने सेठ गोविंद दास की किस रचना को विश्व इतिहास का एक ठोस भाग माना है? दोस्तों ये बहुत बड़ी बात कही है। श्री मावलंकर ने सेठ गोविंद दास की किस रचना को विश्व इतिहास का एक ठोस भाग माना है? इंदुमती को, पृथ्वी परिक्रमा को, प्राचीन कश्मीर की एक झलक, हमारा प्रधान उपनिवेश। तो इसका सही उत्तर क्या है यहाँ पे दोस्तों? तो यहाँ जो हमारा सही उत्तर है वो है पृथ्वी परिक्रमा, ठीक है दोस्तों। और ये पार्ट हमारा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। अब हम नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे, तब तक आप सभी को बाय बाय।